अस्सलाम वालेकुम, welcome to the Peads World. मेरा नाम डॉक्टर अहमद रसूल है, मैं माहिर अमराज़ बचगान हूँ। आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर हम डिस्कशन करेंगे। अक्सर पेरेंट्स क्वेश्चन करते हैं कि डॉक्टर साहब, हम अपने नौज़ाइदा बच्चों को या शीरख्वार बच्चों को मछली खिला सकते हैं या नहीं खिला सकते। इसमें कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ, उससे आप रहनुमाई ले सकते हैं। सबसे पहले ये कि आप 6 माह से कम बच्चों को मछली बिल्कुल नहीं देंगे और 6 माह से बाद आप मछली बच्चों को खिलाना शुरू कर सकते हैं, लेकिन उसमें कुछ जो मछलियाँ आजकल यहाँ हमारे पास अवेलेबल हैं जिसमें रहू या सालमन है, आप वो दे सकते हैं। और आप एक दिन में एक ही वैरायटी दें फ़िश की और बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी से स्टार्ट करें ताकि आप ये देख सकें कि आपके बच्चे को इस टाइप ऑफ फ़िश से एलर्जी तो नहीं है। एलर्जी में बच्चों की स्किन पर लाल रंग के निशान पड़ सकते हैं, स्वेलिंग हो सकती है, हाथ पाँव का सूजना हो सकता है, आंखों के गिर्द स्वेलिंग हो सकती है। तो आप ये चीज़ें इसका ख्याल रखें और बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी में फ़िश को इंट्रोड्यूस करें। और वो फ़िश ख्वाह कैसी भी हो, फ्राइड हो, बेक्ड हो या स्टीम्ड हो, तो आप दे सकते हैं, लेकिन एक दिन में एक ही वैरायटी दें और स्मॉल क्वांटिटीज़ में दें। और जब बच्चा 6 माह से 1 साल तक चला जाए तो तब तक आप ये स्मॉल क्वांटिटीज़ दें और 1 साल से ऊपर के बच्चे जो हैं तो आप उसमें फ़िश ज़्यादा भी दे सकते हैं। फ़िश एक बड़ा अच्छा सोर्स है विटामिन्स का और ओमेगा 3 फैटी एसिड का। फ़िश में जो विटामिन्स पाए जाते हैं वो विटामिन ए, के, सी, डी और विटामिन बी कम्प्लेक्सेस हैं और ओमेगा 3 फैटी एसिड है जो बच्चे के नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आप फ़िश दें, स्टीम दें तो ज़्यादा अच्छी बात है, और 1 साल से ऊपर फ्रीली दें और 1 साल से 6 माह से 1 साल तक स्मॉल क्वांटिटीज़ में दें। और आप कोशिश ये करें कि जो फ़िश जिसमें मरकरी के कंटेंट ज़्यादा होता है, जैसे जो सी फिशेज़ होती हैं, तो उसको अवॉइड करें और ये शेल फिशेज़ वगैरह आप अपने बच्चों को बिल्कुल भी ना दें। Thank you so much.